नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। आज हम एक फीमेल हाथ का एनालिसिस करेंगे जिनकी उम्र 31 प्लस है और देखेंगे क्या सही और गलत निकल के आता है। अब इनका क्वेश्चन ये है कि ये विदेश में है और वहाँ पर कुछ दिक्कत आ रही है वीज़ा से रिलेटेड, तो वहाँ कंट्री को मूव करना है। अब आ, कौन सी कंट्री में जाएं, canada जाएं या australia जाएं, ठीक है। और कौन सी वहाँ पर कोई दिक्कतें तो नहीं आएंगी, काम से रिलेटेड दिक्कतें आएंगी वो बताए। बाकी इंडिया भी अपने घर पर आना चाहते हैं, वहाँ पर आएँ तो वहाँ कोई परेशानी तो नहीं होगी, ठीक है। और काम अपना बिज़नेस करना चाहें तो बिज़नेस कर सकते हैं, कोई अगर जॉब करें तो जॉब का जॉब मिलने में दिक्कत तो नहीं आएगी, अपनी प्रॉपर्टी बन पाएगी नहीं बन पाएगी, और आगे का फ्यूचर कैसा रहेगा, और हेल्थ इश्यूज हों तो हेल्थ इश्यूज का आप बता दीजिए। अब देखो हाथ क्या कहता है। देखो हाथ रिप्रेजेंट करता है कि सब कुछ सब कुछ बताता है, कैसे इन चीज़ों को पकड़ते हैं। इनका केवल कंसर्न यही है और कुछ नहीं है। देखो ध्यान से समझना मैं कैसे रिप्रेजेंट करता हूँ, एक एक रेखा को कैसे पकड़ते हैं, कैसे पकड़ते हैं इन रेखाओं को। देखो समझो, ये एक, ये देखो इसके बीच में एक रेखा ने ऐसे टच करा, एक रेखा ऐसे गई, एक रेखा ऐसे गई। अब इस रेखा ने सीधी यहां पर टच कर दी, करी। ये है 21वां साल, ये है 23वां साल, समझते रहना, ठीक है। अब यहां पर ये 21वें साल की रेखा भी तो आगे जा रही है, जिसने इस रेखा के साथ टच करके ये आगे भाग्य रेखा और सूर्य पर्वत पर जा रही, ठीक। तो यहां पर मैंने क्या करा, इस ऑफशूट को पकड़ा, मैंने कहा इस ऑफशूट से एक रेखा निकल के गई है, यानी कोई अर्निंग का स्रोत यहां पर है। तो जरा मैं इस रेखा को टेस्ट कर लूं। मैंने इस रेखा की टेस्टिंग को मैंने यहां की टेस्टिंग के साथ लगाया। मैंने कहा यार ये तो एक यव का निशान है, यहाँ कुछ परेशानी आ रही होगी इनको कहीं एनवायरनमेंट की, एटमॉस्फेयर की। कभी-कभी क्या होता है, अगर सपोज कोई व्यक्ति यहाँ पढ़ रहा होता, सपोज यहाँ पढ़ता है कोई, तो उसे क्या पढ़ाई में दिक्कत आएगी आप बोलो। अगर यहाँ पर कोई जॉब कर रहा है तो उसे जॉब में, में माहौल को लेकर, प्रेशर को लेकर दिक्कत आएगी। क्यों? क्योंकि एक ऑफशूट निकला हुआ है और उस ऑफशूट पर एक साइड पर यव का निशान डाल दिया गया है, यानी एक यव, यव ये वो यव नहीं होते हैं, ये साइड पर डल जाते हैं, तो ये थोड़ा बहुत प्रेशर डलवा देते हैं लाइफ में, और इस रेखा को डार्क कर दिया गया। तो आप कैसे सारी कैलकुलेशंस को निकाल लेते हो आपको खुद पता होना चाहिए कि ये रेखाएं चली तो इस रेखा का कंसर्न किस रेखा के साथ है, इस रेखा के साथ है भाई। तो यहां से लेकर यहां तक ऐसे हमने एक रेखा को कैलकुलेशन कर दी। अब इसके बीच में एक अच्छा साइन भी है, गुड साइन भी है, 22 और 23 साल में एक गुड साइन भी है, तो यानी ये एक जॉब है। कोई लोग इस अपने बेटरमेंट के लिए जॉब चेंज कर देते, समझ रहे हैं ना। बहुत तरीके के लोग होते हैं अपनी ज़िंदगी में। ये जब चिन्ह आता है तो किसी को तरक्की मिल जाती है, किसी को नई जॉब मिल जाती है, किसी का अच्छा प्रोफाइल हो जाता है, समझ रहे हो। तो मैं उसी लेवल पर समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप लोग भी किन्हीं के हाथों में ये चीज़ें देखो, लेकिन ध्यान रखना इस वाले चिन्ह को इस चिन्ह के साथ मत जोड़ देना, इस वाले चिन्ह के साथ मत जोड़ देना। ये वाला चिन्ह अगर किसी के हाथ में बन गया, ये केस को रिप्रेजेंट करता है, और ये केस ऐसा केस होता है कि व्यक्ति को जेल तक में ले जाएगा आगे जाकर, बचाता नहीं है, याद रख लेना ये। और वो बहुत बहुत बड़े केस मर्डर तक के भी मैंने देखे हैं। ये वाला चिन्ह अगर कंफ्यूज्ड मत होना, ठीक है। तो यहां पर ये चिन्ह केस को रिप्रेजेंट करके जेल तक ले जाएगा, जेल तक ले जाएगा। यहां पर ये दूसरा चिन्ह था, ये ऐसा बना हुआ है, ठीक है। इसलिए आपने सोचा अरे ये घूमती हुई एक रेखा ये ऊपर है नीचे है, अरे इसको ऐसे बोल तो ना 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 ना, ठीक है। एनीवे, अब देखो ये रेखा ये 23 साल की थी, तो हम ऐसे आए ना, ऐसे ये सब ट्रायंगल बने हैं, सब बेनिफिट के लिए हो रही है। ये 24 साल घूम कर गई। अब जब ये 24 घूम कर गई तो ये रेखा किस रेखा के साथ टच है? जा तो सब सूर्य पर्वत पर रही है रेखा। इट मीन्स यहां पर कुछ ना कुछ मैंने विदेश से संबंधित भी लिखा, जिसका कंसर्न मैंने 21 पर भी डाला, क्योंकि ये रेखा इस पर भी जारी थी। तो कभी-कभी क्या होता है कि आदमी जब जॉब कर रहा होता है ना, तो किसी को ऑफर मिलती है कि बाहर जाने के लिए, तो उसके लिए यह दोनों का कंसर्न एक रख दिया गया है। अब इस रेखा को आगे बढ़ा दिया गया है, इस रेखा को आगे बढ़ा दिया गया, तो ये 24 साल ऐसे हुई, तो इसको 24 नहीं कहोगे, इसको 24 कहोगे। भाई ये तो मुड़ के ऐसे जा, ये तो ये मुड़ गई थी, तो आपने 23 क्यों कहा उसे, ये 24 क्यों कहा? ये तो भाई 24 तो यहां गई ना, ये बीच वाला हिस्सा है, तो 24 तो ये हुआ ना, और 25 ये हुआ, ये 25 ये हुआ।
अब देखो ट्रायंगल्स बनते हैं तो आप क्या देखते हो, इन ट्रायंगल्स को क्या कहते हो? आप कहते हो ट्रायंगल्स बना हुआ है, अच्छा होता है, बहुत बढ़िया होता है। और ये ट्रायंगल्स जो होता है ना, गूगल पे सर्च मारते हो कि इस जगह पर अगर ट्रायंगल हो तो उसका मतलब क्या है। अगर ऐसे पामिस्ट्री सीखनी है ना तो जिंदगी में नहीं सीख पाओगे। ये ये रेखा टच होकर जा कहाँ रही है, ये टेढ़ी होकर जा रही है कि कहाँ जा रही है, ये उसी रेखा के साथ टच है जो इन रेखाओं के साथ ऑफशूट दिखा रहा है। अब ये कहाँ जा रहा है, ये विदेश जा रहा है। ये क्या कर रही है, हाँ भाई यहाँ पर एक ट्रायंगल हो चुका है और इसको पकड़ लो ना भाई, इसको पकड़ो। ये रेखा यहाँ मर्ज हो रही थी, ये बीच में टच होकर ऐसे गई है। अब इसने एक तरक्की का साइन, एक इसने तरक्की का साइन, एक ये तरक्की का साइन, तो ये विदेश तो पहुंच चुकी है ना, विदेश तो पहुंच चुकी है। अब देखो क्या होता है, मैं इस वाली रेखा का मतलब क्या समझ रहा हूं, मैं समझ रहा हूं कि इनका, इनके जो हस्बैंड है ना, वो पहले ही विदेश में, में उनका, उन वो रह चुके होंगे, यानी कहीं गए होंगे। मैं ये भी कभी-कभी क्या होता है, ये रेखाएं जब जुड़ जाती हैं ना तो इनका मतलब ये भी होता है, ये फार्मूला भी होता है। यानी जो है पहले वो व्यक्ति चला गया और, और उसके बेसिस पर ये चली गई, ठीक है। तो ये रेखाएं वहां पर रिप्रेजेंट करके दिखाई दे रही हैं। अब यहां पर क्या हुआ कि ये तो तरक्की की रेखा थी, लेकिन ये रेखा ने क्या कर रखा है, इन्हें ना थोड़ा सा डिस्टर्ब्ड कर रखा है। ये चली गई लेकिन डिस्टर्ब्ड है। अब ये तो तरक्की की रेखा है, लेकिन यहां पर भी डार्क डार्कनेस डाल दी, ये एक ट्रायंगल दे दिया, ये भी अच्छी रेखा है, ये, ये भी एक तरक्की का साइन है। ये रेखा का मतलब क्या है, इसको और इसको पकड़ो, ये एक ही कंट्री में है अभी तक उनतीस साल, समझ रहे हैं? यानी ये रेखाएं इसके साथ टच थी तो उनतीस साल पे यहां पर इनको डर लगना शुरू हो गया कि भाई अब क्या होगा हमारा, अब इस कंट्री में रहना मुश्किल हो रहा है और मैं तो इसी में रहना चाहती हूँ, और यहाँ पर तो जो है एक नया राष्ट्रपति आ गया और उसने तो एक नियम ही अलग लागू कर दिए, अब क्या होगा। अब उसके कारण ये जो थे टेंशन लेना शुरू कर दिया। अब ये रेखाएं तो सीधी की सीधी अभी भी, अरे टेंशन आपके लेने से क्या टेंशनें हट जाएंगी? ये कनेक्शन कोई भी पाम रीडर ऐसे पढ़ सकता है, बताओ। इतनी, अब ये बीच में एक रेखा आई है, ये क्या है, ये कौन सी कौन सी कंट्री में जाना चाहती हैं, बता के दिखाए कोई। मैंने इनसे ये कहा था कि आप यूएस में ही रहना चाहते हो, लेकिन मैं आपको प्रेफरेंस दे रहा हूं australia में, लेकिन आप फिर भी canada जाओगे।
हाँ, ये रेखाएं आपको कहां कहां ले जाएंगी और क्या क्या करेंगी वो भी मैं बताऊंगा आपको। तो ऐसे अगर palmistry को समझोगे, अब देखो ये हमारे उनतीस साल का टाइम पीरियड था, एक छोटा सा एक ट्रायंगल, टेढ़ा ट्रायंगल ये डाल दिया गया उनतीस से तीस में। अब ये क्यों डाला गया टेढ़ा? देखो क्या होता है, ये सीधा तो नहीं बनाना, ये घर होता है, ये टेढ़ा बना, और इसने क्या करा, इस रेखा के साथ मिलकर यहां पर एक रेखा बना दी। तो मैंने कहा कि ये घर इनका खरीदने के बावजूद भी ये रेंट पे रहेंगे। क्यों? क्योंकि ये टेंशन जो है बहुत कुछ करवा देती है, बहुत नुकसान करा दिया। यानी मुद्दा समझो कि मकान खरीदने के बावजूद भी रेंट पे रह रहे हैं कि भैया क्या क्या होगा आगे, कुछ करना है, ये इधर कहीं और देख लेते हैं जॉब, या तो उनतीस और तीस साल मैंने उस कैटेगरी में डाल दिए कि रेंट। अब अब मैं कैसे बता रहा हूं रेंट है, क्योंकि उसका ट्रायंगल ही खुद बता रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है कि इस रेखा ने इस रेखा के साथ छू रखा है कि भाई चीजें तो बनी हुई हैं लेकिन रह कहां रही हैं, ये यहां रह रही हैं। ये palmistry कौन बताएगा? सब के सब आपको उल्लू बनाने के लिए कहते हैं कि केवल आपको भाग्य रेखा को पकड़ना चाहिए, और भाग्य रेखा को ही नहीं समझ आता उन्हें कि पकड़ेंगे तो इसकी एज क्या निकलेगी। यहां तक तो वो इतने इतने क्या कहूं मैं उन्हें, छोड़ो, है ही नहीं, वर्ड ही नहीं है, ये क्या पकड़ेंगे इन चीजों को। अच्छा, अब अब आप यहां पर सारी चीज देखो, पहले तरक्की के साइन, मैंने इस वाले ट्रायंगल को नहीं बोला, ये भी ट्रायंगल है, मैंने नहीं बोला, मैंने इस वाले ट्रायंगल को बोला क्योंकि इसका कंसर्न इसके साथ टच था, इसके साथ टच था, इसलिए मैंने इसको इसके साथ जोड़ा। अब देखो ये क्या था उनतीस, ये क्या था तीस, ये क्या है इकतीस, ये क्या है एक्चुअल में ये बत्तीस पूरा भी नहीं है, ठीक है, पर लेकिन ये ऊपर जाकर यहां टच हो रहा है और ये बत्तीस है। तो मैंने कहा कि बत्तीस से के करीब करीब ये और ये दोनों में थोड़ा सा ही गैप पीरियड है। बत्तीस साल तक ये एक कंट्री से दूसरी कंट्री में चली जाएंगी। अब मैं इस रेखा को पकड़ के कह रहा हूं कि australia जाएंगी, मैं कह रहा हूं, और लेकिन इनका दिमाग अभी भी यूएस और जहां रह रही हैं और कहां canada की ओर है।
canada की ओर है, और जो कि गलत रहेगा। अब समझो, एक एक सलाह देना चाहता हूं, australia ही रहिए। दूसरा, australia में रहकर दिक्कतें आए तो दिमाग मत खराब कर लेना, हाय australia में ना दिक्कत आ रही है, ये गलत डिसीजन तो नहीं था, चलो ऐसा करो कि ना अब हम ना canada चलते हैं। तो वहाँ पर अब पैसे ख़राब करना शुरू कर दो, सब कुछ टेंशन लेना शुरू कर दो। तो क्या है, आ गई ना, देखो दिक्कतें आ रही हैं ना, आ रही हैं। अब तो बत्तीस ही बोला है, अभी तो बत्तीस तक जा रहे हो, उसके बाद देखो इंडिया भी आ रहे हो, इंडिया भी आ रहे हो। अब ये रेखा का मतलब समझ लो, <laughs> ये जो आई है नीचे से निकल के आई है, ये रेखाएं क्या कहती हैं। देखो इस रेखा को पकड़ा हमने और इसमें एक ट्रायंगल बना है, इसको तो मैंने पकड़ लिया बत्तीस। अब ये रेखा का मतलब क्या होता है और ये रेखा का क्या मतलब होता है, ये देखो ऊपर से नीचे आ रही है, नीचे से ऊपर जा रही है, ये रेखा एक दिखाई है, तो it means तैतीस और चौंतीस आने जाने की रेखाएं, और लेकिन तैंतीसवां साल सही नहीं है। क्यों? क्योंकि इस पर मुझे इस फोटोग्राफ के हिसाब से एक डिस्टरबेंस दिख रही है। आप समझ रहे हो? अब ये डिस्टरबेंस क्या है कि हाय मेरे को ना मेरे मेरे को काम मिलेगा नहीं मिलेगा, क्या टेंशन है। तो मैं तो भैया कह रहा हूं कि आप पे ये एक यव का निशान ऐसा लगा दिया गया है कि ना चाहते हुए भी आप नौकरी नहीं कर पाओगे, और अगर कर ली तो आप टिक नहीं पाओगे। आपका हाथ है, आपके हस्बैंड की बात नहीं कर रहा मैं, ये आपके हाथ की बात कर रहा हूं। समझ में ये दिखा दिया कि तरक्की भी है, सब कुछ है, लेकिन आप जो है पैंतीस साल तक आप जॉब अगर करोगे तो बहुत दिक्कतें आएंगी, पैंतीस से ठीक होगी। और यहां पर ये रेखा ऐसे करके इससे साथ टच हो गई, अब मैं नौकरी करूंगी। तो आपको तो वैसे ही पैंतीस साल तक टेंशन रहेगी और आप आना जाना कर सकते हो, बिज़नेस नॉट अलाउड आपको। आ गई समझ? आ गई। तो अब यहां पर ये रेखाएं भी समझ आ गई, ये रेखाएं भी समझ आ गई, ये रेखाएं भी समझ आ गई। इट मीन्स अब हमें समझ आने लग गया कि कौन सी रेखा नीचे उतरती है, कौन सी रेखा ऊपर जाती है। अब इसके साथ एक तरक्की का साइन भी चल रहा है। अरे वाह, गुड, पर लेकिन डिस्टरबेंस भी तो चल रही है। पर लेकिन मैं आपको एक पैंतीस से अड़तीस साल तक मैंने कहा कि अब आप जॉब करोगे पैंतीस से अड़तीस में, और अड़तीसवें साल पर आपको आपको जॉब चेंज करने का माइंड बनेगा। ये रही रेखा, और ये रेखा आपको चेंज करवा देगी। अब इस टाइम पीरियड पर भी आपको एनवायरनमेंट पसंद नहीं आएगा, यहाँ पसंद जॉब का पता नहीं यार, ये कैसे जॉब का कुछ टेंशन है, यहाँ पर मुझे ज़्यादा काम करना पड़ता है, यहाँ पर मुझे मेरा बॉस थोड़ा सा जो है टाइट है, मतलब कुछ भी हो सकता है, एक्स वाई जेड, बट लेकिन माइंड को ठंडा रखे, ठंडा रखे। नीचे देख रहे हो कितनी दिक्कतें हैं इन टाइम पीरियड्स पर जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ आपकी लाइफ में है दिक्कतें। तो यहाँ इसलिए मैंने टेंशन लिखा है ना आपको, दिक्कतें, डिस्टरबेंस लिखा है, नहीं लिखा है? लिखा है जी। अब ये अड़तीस और ये उनतालीस, इस रेखा ने कहा, मैं पतली रेखा ने कहा कि मैं अभी कनेक्शन तो बना के बैठूंगी, अभी तो ये अभी देख लो आप ये क्या करवा रही है, यहां से आपकी लाइफ स्ट्रांगली बिहेव करेगी। यानी अड़तीस से उनतालीस में पैसों की दिक्कत, लेकिन उनतालीस जैसे ही आया, हाँ पापा मेरे पास सारी चीज़ें ठीक हो चुकी हैं, हाँ हाँ सही है, और फिर फिर थोड़ी सी आप खुश हो गए, ठीक है। यहाँ पर ऐसा नहीं होना चाहिए कि जहाँ टेंशन आई तो वहाँ पर थोड़ा सा पैसों की कमी हुई तो वहाँ पर बीमार पड़ गए, और जहाँ पैसे हुए तो वहाँ खुश हो गए, ऐसा नहीं लाइफ में रखो। अपने माइंड को स्टेबल रखो, नहीं तो बीमार हो जाओगे आप इन रेखाओं के कारण, ठीक है। ये रेखा स्ट्रांगनेस बिहेव कर रही है, बट लेकिन ये रेखाएं क्या कर रही हैं, ये इन्वेस्टमेंट भी करवाना चाह रही हैं, लेकिन ये स्ट्रांगनेस भी दे रही हैं, और ये ये भी बता रही हैं कि यहाँ पर समय भी ठीक है। लेकिन फिर भी मैंने कहा है उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तिरतालीस, ये फोर्टी थ्री तक आपका टाइम ठीक रहेगा। और यहाँ तिरतालीस पर फिर आप कहोगे यार कोई चीज़ चेंज कर लेते हैं यार, जॉब चेंज करते हैं, यानी यहाँ पर दिक्कत आएगी। मैं कह रहा हूँ थोड़ा सा और खींच लेना ना फोर्टी थ्री, क्योंकि अब यहाँ पर आपने जॉब चेंज करनी ही नहीं है एक्चुअल में, क्योंकि यहां से लेकर ये जो टाइम पीरियड है ये गलत टाइम पीरियड है, ये सेटिस्फेक्शन देगा नहीं, बीमारियां लाएगा, एक्सपेंडिचर लाएगा, टेंशनें लाएगा, ये बहुत कुछ करेगा। तो स्ट्रिक्ट रहो, स्ट्रिक्ट रहो फोर्टी सेवन ईयर्स तक। अभी भी आगे भी दिक्कत आएगी, लेकिन फिर भी मैंने कहा है कि फोर्टी सेवन तक तो फोर्टी थ्री के बाद से चेंज मत कीजिएगा। पहले बताना चाह रहा हूं, दिक्कतें बहुत आएंगी आपको, नहीं तो जॉब में सेटिस्फेक्शन वर्ड ही खत्म हो जाएगा। बहुत जॉब छोड़ोगे, बेटर रहेगा कि आपने इस टाइम पीरियड को आप एक्सटेंड करो, पहले तो इसको एक्सटेंड करो आप फोर्टी थ्री को फोर्टी फोर तक। यहां पर कोशिश करो कि फोर्टी फोर तक मुझे नहीं चेंज करनी। जब फोर्टी फोर में भी दिखते हैं उसे फिर थोड़ा सा और, नहीं नहीं नहीं, फोर्टी फाइव पर, फोर्टी सिक्स पर, फोर्टी सेवन पर, तो आप इस तरीके से आप ना अपने अपनी लाइफ में ना उस जॉब को आगे चलाओ।
ठीक है, ऐसे करो। अब जब ये रेखा निकलती है तो क्या होता है, कोई ना कोई बीमार पड़ता है, एक्सपेंडिचर होते हैं। अभी तक तो जो अलग तरीके की चीज़ें थी, यहाँ पर बीमारी की रेखा भी है, तो मैंने क्या किया, टेंशन लेकर ही तो बीमार पड़ रहे हो, तो नहीं, ऐसा नहीं करना कि यहाँ खुश हो जाओ, यहाँ जो खुशी प्राप्त करी है उसे सब निकाल दो, फिर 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 टेंशन, ठीक है, ऐसा नहीं, ऐसे ये चीज़ें गलत हैं। तो अब आपने क्या करना है, इसके बाद उनचास पर आपकी हेल्थ खराब हो रही है, उनचास पर 49 पर, लेकिन इसके बीच बीच में इन्वेस्टमेंट भी है। इस बीच में ये देखो, ये इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी रेखाएं बनी है, ये देखो बनी है, ये देखो ये टैंक बना है। तो यहां पर मैंने लिखा है कि expenditure, health issue, investments 52 years तक, 52। और जैसे ही ये रेखा ये ओवरलैपिंग पे आई और इस रेखा ने इस रेखा को छुआ, मैंने कहा डन, australia डन हो गया जी इनका। यानी इसके बाद इनकी लाइफ जो है वो स्मूथली बिहेव करेगी। 54 के बाद इनके पास बिज़नेस, मैं बिज़नेस कब से करना है वो भी बताऊंगा, पर लेकिन अभी आप सोचो 54 के बाद तो आपकी लाइफ australia दिक्कत देनी बंद कर देगी और उसके बाद जो है आपको वहाँ की सेटलमेंट और ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। लेकिन इस बीच में अगर आपका माइंड क्या करेगा इतनी दिक्कतों में कि आप दोबारा आप canada जाने की कोशिश करोगे, ये वो रेखाएं हैं जो ऊपर ले जाने की कोशिश में यहाँ पर आपको लगी है, और ये रेखा जो है आपको australia ले जाने के लिए बाध्य है। तो आप नहीं समझ पाओगे इन, इन विदेश की रेखाओं को। तो यहाँ देखो कितने अच्छे अच्छे चिन्ह चिन्ह बने। अरे आपकी तो मैं कह रहा हूँ 54 के बाद तो आप इंजॉय करो, आप अपनी लाइफ में जो इंजॉयमेंट लेना चाहते हो आप लोगे, जितनी लग्जरी लाइफ जीना चाहते हो जियोगे आप। मैं बिज़नेस कहता हूँ आप करो, कब से बिज़नेस कहता हूँ आपको करने के लिए। देखो मैं आपकी लाइफ में आपको 47 तक जो मैंने स्ट्रिक्ट कहा है ना, स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट का वहां तक तो बिल्कुल ही रोक रहा हूं। 47 के बाद फिर भी रिस्क लेवल पर आप काम किया जा सकता है, क्योंकि ये रेखाएं आपको कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपके पास पैसा है। तो इसी लेवल पर मैंने इसकी स्ट्रेंथ को देखा, इसकी स्ट्रेंथ को देखा, तब मैंने कहा कि नो, इससे पहले नहीं करना, 47 के बाद आप काम किया जा सकता है और वो बिजनेस और वो चलेगा, थोड़े से एक्सपेंडिचर रहेंगे, चलेगा, एंड then लंबी सांस लोगे, यस अब मेरी लाइफ यहाँ के बाद तो आपका मैं नॉन स्टॉप कह रहा हूं कि आपकी लाइफ में कोई दिक्कतें नहीं, इन्वेस्टमेंट्स हैं और बहुत कुछ है, आना जाना और सब कुछ रहेगा, एक कंट्री से दूसरी कंट्री पे रहेगा। और आपने अभी यूरोपियन कंट्री भी आपने, मैं कहूँ, वहाँ घूमने के लिए भी जाओगे, ऐसा नहीं है केवल आपके आपने यहाँ पर एक एक दो कंट्री जो है, जैसे यूएस हो गई, canada हो गई, australia हो गई, यही घूमनी है, अरे घूमोगे आप, बेफिक्र रहो, ठीक है। तो इट मीन्स आपके हाथ में, आपका हाथ स्ट्रांग है, आपका बुध अच्छा है, आपने कहा काम मिलने में दिक्कत तो नहीं होगी, भैया दिक्कत तो होगी, लेकिन आपने टेंशन नहीं लेनी, वो एक एक अलग मैटर है। यहाँ देखकर तो मैं कह देता हूँ, कोई भी कह देगा हाँ हाँ बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा, लेकिन ये पामिस्ट्री यहाँ पर, ये पामिस्ट्री यहाँ पर, आपका मंगल तो इतना कमजोर है, मंगल को ठीक करो, मंगल को ठीक करो। मंगल रोग शक्ति, रोग की शक्ति को बनाता है, ये कमजोर तो अगर कोई पर्वत छोटा सा रिफ्लेक्शन दे देगा, जैसे यहां पर दे रखा तो ये इसके साथ मिल जाएगा। अगर ये राहु जैसा रिफ्लेक्शन दे रहा है, राहु के साथ मिल जाएगा। अगर ये किसी भी छोटे से एक इतना स्ट्रांग किसी का चंद्र है, लेकिन अगर यहां छोटा सा रिफ्लेक्शन गड्ढा भी आ गया, ये उसकी तरफ चला जाएगा, फिर खून पतला करेगा एंड देन पीरियड्स खराब करेगा, फिर शुक्र कहेगा, फिर आपको प्रॉब्लम, बीमारियां शुरू हो जाएंगी। तो जो आप अपनी लाइफ में दिक्कत, टेंशन लेते हो, जो उनतीस साल से टेंशन अपने दिमाग में लिए फिर रही हो, वो आप थोड़ा सा रिलैक्स मोड पे आओ और सोचो कि जिंदगी आगे बहुत अच्छी होने वाली है। अभी फिल्म देखते हैं तो क्या होता है, मूवी देखते हैं तो क्या होता है, उसमें बहुत कुछ देखने के बाद लास्ट में एक आता है, ओ आ एंजॉयमेंट हुई, लास्ट इनका अच्छा गया था। हाँ, तो ऐसे ही आप आज ये फिल्म देख लो, आपको लास्ट पता लग रहा है, यस थंब अप कर रहा हूं, बहुत बढ़िया। मैं 72 इयर्स तक आपको कह रहा हूं कि आपकी लाइफ बहुत बढ़िया, बच्चों की सारी जिम्मेदारी पूरी, सब कुछ, कोई टेंशन नहीं, और अच्छी लाइफ बिताओगे, बिजनेस करोगे। इसलिए कह रहा हूं आप आगे बढ़ो, ठीक है। ये बहुत अच्छा है बुध आपका, मंगल अच्छा है और आपका चंद्र अच्छा है। कहीं पर भी पैसा लगाना हो आप इन्वेस्टमेंट करके लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन जहां जहां डिस्टर्बेंस बोली है वहां ध्यान रखिएगा। और अगर मन करे कि australia में यहाँ पर दिक्कतें आ रही हैं, यूएस चले जाओ, तो, तो फिर तो करना ही है आपने। मैंने क्या कहा, करना ही है। यूएस चले जाओगे तो वहां दिक्कत आएगी तो australia आओगे, फिर कहोगे नहीं यूएस चले, यूएस से ही चला जाती हूं। ये करना है आपने, ये लिखा हुआ है, इसलिए कह रहा था। पर मैं आपको इन रेखा का मुझे पता है, जब मैंने इनकी फॉर्मेशंस को देख लिया तो मैंने कह दिया कि भैया इन्हें तो australia में ही रहना चाहिए, australia में ही रहना चाहिए, ये australia ही इनके लिए लास्ट में फायदा होगा।
ठीक है, तो केवल सेहत का ध्यान रखो। जहाँ जहाँ मैंने कहा फैमिली मेंबर में 49 आपकी और फैमिली मेंबर की तबीयत यहाँ पर मुझे ख़राब होती हुई दिखाई दे रही है, उनतीस से टेंशन लिए जा रहे हो और टेंशन लोगे तो और दिक्कतें आ जाएंगी, ठीक है। और ये जो टाइम पीरियड मैंने आपको गलत बोला है कि 35 साल से पहले पहले तक का, तो यहाँ पर आप विदेश से इंडिया भी आ रहे हो और जा भी रहे हो, पर लेकिन माइंड स्टेबल नहीं है, ये फिर बीमारियां लाएगा, बीपी शुगर लाएगा, ठीक है। ओवरऑल आप थोड़ा सा मंगल का उपाय कर लीजिएगा, बाकी तो आपकी लाइफ में मुझे कोई और मेजर जो है वो कुछ नहीं दिखाई दे रहा। तो ये है आपके हाथ का विश्लेषण। देखो अगर आप लोग ना, देखो समझो, आप इसकी कैलकुलेशन को आप कैसे लगा सकते हो, कैसे पाम रीडर उल्लू बनाता है कि इनकी तो कोई मुझे रिफ्लेक्शन में कोई दिक्कत दिख नहीं रही, सीधी सी रेखा दिख रही है, तो ये कमाएंगे। अरे भाई ये कोई पामिस्ट्री हुई, इसे पामिस्ट्री कहते हो? किस रेखा ने किस रेखा को छुआ, इस रेखा ने, ये कहाँ जा रही है, सर्कट पे मिल रही है, इस सर्कट के साथ पकड़ा मैंने कि ना ये रेखा यहाँ पर है, इस रेखा ने इस के साथ छुआ, इस रेखा को पकड़ो, इस रेखा ने यहाँ पर है और इस रेखा के साथ ये रेखा ज्वाइंट चल रही है, यहाँ ट्रायंगल्स बनने की कोशिश है। ओके ओके ओके, तो आपने पूरे सर्किट को जोड़ा जैसे एक मैकेनिकल इंजीनियर जोड़ता है, तब जाकर आप एक एनालिसिस करोगे, तब जाकर आप ना एक अच्छे पामिस्ट बन सकते हो, वरना तो धक्का पेल वाले बहुत पामिस्ट है, बहुत पामिस्ट है। पता नहीं कैसे कैसे, मैं तो हैरान हो जाता हूं कि जो मर्जी बोल देते हैं, जो मर्जी बोल देते हैं लाइफ में। शुक्र पे तिल है, आपको बदनामी का सामना करना पड़ेगा क्योंकि शुक्र पर तिल आ गया है, क्योंकि वो पूरे जिंदगी में ही ये चीज़ें बोलते रहते हैं कि शुक्र, अरे भाई ये शुक्र पे तिल आया है, एक फीमेल को कहोगे ये ये शुक्र एरिया फीमेल का इंटरनल पार्ट्स होते हैं, वहां पर दिक्कत आएगी। फिर उसका केतु चेक करो, केतु चेक करो, केतु पर अगर ये फॉर्मेशंस ऐसे बनी हैं और इसमें डिस्टरबेंस है, उसको प्रेगनेंसी में दिक्कत आएगी, वो कंसीव नहीं कर पाएगी, यहां पर दिक्कत आ... अरे ऐसे बोलते हैं ना भाई, ये थोड़ा बोलते हैं कि वहां तिल आ गया तो भाई बदनामी का सामना करना पड़ेगा, जाली बन गई तो क्या होता है कि इससे जो है बहुत कुछ हो जाएगा आपकी लाइफ में, कुछ नहीं होता इससे। ये पता नहीं कहाँ से पामिस्ट्री सीख लेते हैं कि शुक्र पर जाली तिल पता नहीं क्या क्या है, ये हो जाएगा तो क्या होगा।
अरे ज़िंदगी ख़त्म नहीं होती है, मानता हूँ जाली ख़राब होती है, ये तो वो पर लेकिन ये केवल इंटरनल पार्ट्स के लिए होती है और कुछ नहीं होती, ठीक है। एनीवे, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, धन्यवाद। तो आपने जो क्वेश्चन पुटअप करे थे वो मैंने दे दिए कि यस मेरे हिसाब से australia है, लेकिन आपका माइंड अभी भी यूएसए की तरफ और canada की ओर रहेगा, और अगर australia चले भी जाओगे तब भी आप कंफ्यूज रहोगे कि यहाँ स्ट्रगल हो रही है तो बेटर है वहाँ चले जाओ। प्लीज़ मत कीजिएगा, लास्ट में सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। धन्यवाद।